तो सबसे पहले आप सभी को नमस्ते, सभी को राम राम। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं SSC PHASE 11 MES DRIVER भर्ती 2023 के बारे में। आप सभी को विदित होगा 2023 में जून जुलाई में पेपर हुआ, सितंबर अक्टूबर में आपके डॉक्यूमेंट्स मंगवाए गए थे। डॉक्यूमेंट की स्क्रूटनी के बाद में डॉक्यूमेंट एक तो रिजेक्शन लिस्ट आई है और एक ओके लिस्ट आई है, यानी कि इस भर्ती का रिजल्ट पिछले साल सितंबर अक्टूबर में आ गया था और एक साल बाद में डॉक्यूमेंट की स्क्रूटनी के बाद में डॉक्यूमेंट्स के रिजेक्शन की लिस्ट और ओके लिस्ट आ चुकी है। अब यहाँ पर बच्चों के सामने काफी सारे डाउट्स हैं कि अब जो बच्चे यहाँ पे ओके लिस्ट में हैं उनका क्या होगा। तो आप लोगों का यहाँ पर अगले मंथ नवंबर दिसंबर के अंदर कभी भी आपका डीवी होगा, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जिसमें आपको फिजिकली जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है वो वहाँ पर दिखाने पड़ेंगे। उसके लिए देखो सबसे पहले तो रिजेक्शन लिस्ट वालों से अभी आवेदन मांग रहे हैं। रिजेक्शन वाले अभी फॉर्म अपने सॉरी मेल करेंगे, उनके डॉक्यूमेंट की दोबारा से जाँच होगी, सही पाए जाएँगे तो ओके लिस्ट में उनको ऐड किया जाएगा, जो कि हमेशा से किया जा रहा है। बिल्कुल आप लोग सोच रहे हैं कि नहीं होता, बिल्कुल मैं कह देता हूँ हर बार ऐसा ही होता है, ऐसी ही सूचियाँ आती है, ऐसे ही रिजेक्ट होते हैं और ऐसे ही दोबारा से आवेदन मांगते हैं और अगर दोबारा से जाँच की जाती है तो सही पाए जाने पर उनको ऐड किया जाता है। तो रिजेक्शन लिस्ट में जो बच्चे सीरियस हो रखे हैं और जिनके फॉर्म सही थे, बाय द वे किसी भी गलती से आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है तो आप लोग बिल्कुल इसमें क्लेम कर सकते हैं, आप मेल कर सकते हैं, सारे डॉक्यूमेंट दोबारा भेज सकते हैं, आपका फॉर्म बिल्कुल कंसीडर किया जा सकता है, हमेशा से किया जाता रहा है। एसएससी जो एनआर हो चाहे सीआर हो, कोई सा भी रीजन हो, सभी रीजन की बात करता हूँ। तो यहाँ पर आपको डरना नहीं है। पहली बात तो आपको मेल आपको जरूर करना है। अब करना कैसे है सारी चीजें मैं बताऊँगा। रिजेक्ट जिनके फॉर्म हो चुके हैं उनको एक अच्छी चीज यहाँ पर बताने वाला हूँ। पहली बात तो जो क्वालिफाई हुए हैं आपका अब डीवी होगा। डीवी के लिए लगभग आप ऐसा समझो 20-25 दिन 30 दिन तो आराम से लग जाएँगे। डीवी होने के बाद में फाइनल लिस्ट आएगी जो बच्चे डीवी करा चुके होंगे। तो 4420 कैंडिडेट अभी हैं, इसमें 200-300 कैंडिडेट और ऐड हो जाएँगे, तो लगभग छियालीस सौ सैंतालीस सौ कैंडिडेट हैं। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में मेरा मानना है कि लगभग हजार बारह सौ पंद्रह सौ लड़के तो जाएँगे नहीं। एक तो जो मतलब कि कट ऑफ के पास में है वो नहीं जाएँगे, जो बच्चे सेलेक्ट हो चुके हैं वो भी नहीं जाएँगे, तो ऑलमोस्ट लगभग खींच के मानते हैं तो 3000 कैंडिडेट के आसपास यहाँ पर डीवी करवाएँगे। अब 3000 कैंडिडेट जो डीवी के लिए जाएँगे उनमें से भी काफी जो डीवी है वो रिजेक्ट हो जाएँगे। 500-700 लड़के मेरा मानना है कि उनके पास में जो है जो एक्सपीरियंस नहीं होगा, ड्राइविंग लाइसेंस नहीं होगा, गलत भर रखा होगा, जैसे भी हो चीटिंग करके उन्होंने कुछ किया हो तो उनके फॉर्म रिजेक्ट हो जाएँगे। तो लगभग 2300-2400 के आसपास जो फाइनल है जो है डीवी यहाँ पे क्लियर होंगे, तो आपका ड्राइविंग टेस्ट होगा। तो ड्राइविंग टेस्ट में अभी थोड़ा सा समय आपको लग सकता है, मैं यहाँ पर ज्यादा आपको नहीं बता सकता कि एग्जैक्ट क्या टाइम लगेगा। बाकी अब इसमें जो क्वालिफाई हो चुके हैं उनके लिए आपको एक तो रोड की ड्राइविंग आपको आनी चाहिए, लॉन्ग ड्राइव आपसे करवा सकते हैं। आपको एक तो जो आर्मी के पास जो ट्रक होते हैं वो ट्रक टाटा 407 और एक छोटी गाड़ी, तीनों गाड़ियाँ आपको सीखनी है।
मेन चीज ऑप्टिकल्स पे आपको यहाँ पे छोटी गाड़ियां मिलेगी और लॉन्ग ड्राइव पे आपको ट्रक मिलेगा, ऐसा सुनने में आ रहा है। बाकी हर कुछ जो चीज है वो यहाँ पे होने पे पता चलती है। तो आप लोग अगर अभी तैयारी कर रहे हैं तो एक तो ऑप्टिकल, ऑप्टिकल सारे सीख लो, कोई दिक्कत नहीं है, और लॉन्ग ड्राइव की भी प्रैक्टिस आप बड़ी गाड़ी से आप जरूर कर लेना। साथ ही दोस्तों जो फॉर्म जिनके रिजेक्ट हो चुके हैं वो क्या करें, उनको मैं यहां पर बताना चाहूंगा। आपका चाहे फॉर्म गलत तरीके से रिजेक्ट हुआ है या वाजिब तरीके से रिजेक्ट हुआ है, फिर भी आपसे कोई पैसा थोड़ी मांग रहा है। आपको अगर लगता है थोड़ा सा भी आपको लग रहा है कि हाँ बिल्कुल मैं यहां पे ऑब्जेक्शन कर सकता हूं, मेरा फॉर्म पास हो सकता है, तो बिल्कुल कीजिए। अगर बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि नहीं यार मैं बिल्कुल क्वालिफाई नहीं हूं, मेरे पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है, जो मैंने भेजे थे आधे अधूरे भेजे थे, बिल्कुल अब भेजूंगा वो भी आधे अधूरे, फिर कोई मतलब नहीं है, बिना काम को आपको टांग अड़ानी भी नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि 100 में से 10-15 परसेंट 20 परसेंट भी चांसेज हैं कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाए, तो बिल्कुल आपको करना चाहिए। क्योंकि अगर एक बार यहां डॉक्यूमेंट्स में आप हेरा फेरी करके भी अगर आप इसमें OK LIST में ऐड हो जाएंगे तो फिर डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन होगा, तो वहां पे आपको समस्या आ जाएगी। तो आप ऐसा समझिए, आप लोगों के पास में डॉक्यूमेंट्स आपके पास में तैयार होने चाहिए, क्योंकि इसके तुरंत बाद डीवी होगा। तो यहां पर मैं कहना चाहूंगा ऑलमोस्ट सभी बच्चों को यहां ऑब्जेक्शन रेज करना चाहिए अगर आपको लगता है कि आपका फॉर्म गलत तरीके से रिजेक्ट हुआ तो। सीधी बात है, बात है आपके पास दसवीं का जो मार्कशीट होनी चाहिए, एचएमवी का लाइसेंस होना चाहिए, वो भी जब आपने फॉर्म भरा था उस समय। दूसरी बात, उस समय आपका लाइसेंस एक्सपायर नहीं हुआ हो, ये भी आप कंफर्म कर लें। इसके अलावा तीन साल का आपको एक्सपीरियंस चाहिए और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी चाहिए। एक्सपीरियंस जो सर्टिफिकेट आप लोगों ने बनाया है उसमें स्पष्टली तीन साल कम से कम वैलिडिटी उसकी हो और तीन साल आपसे लाइट चलाया हो चाहे हेवी चलाया हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन क्लियरली मेंशन हो कि आपने तीन साल गाड़ी चलाई है, वो भी फॉर्म भरने से पहले पहले। यह अवधि तीन साल से कम है तो आपका फॉर्म डेफिनेटली रिजेक्ट होने वाला है। अब इसके अलावा कोई ज्यादा बड़ी दिक्कत तो है ही नहीं। ओबीसी, एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को लेके तो किसी को बाहर किया ही नहीं गया है, तो एक अलग ही मैटर है। तो यहां पर जो बच्चे जिनका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है, आप सभी को पता है रीजन क्या है। आप इस रीजन को मेंशन करके आप डेफिनेटली मैं बता सकता हूं कि आप ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं। ऑब्जेक्शन रेज कैसे करना है इसके बारे में भी मैंने आपको बताया था और दोबारा से बता देता हूं। मैंने एक एप्लीकेशन जो है बनाई है, इस एप्लीकेशन को मैं आप लोगों को दिखा देता हूं कि कैसे आपको भरना है। आप लोगों के सामने एक इस एप्लीकेशन खुली है और इस एप्लीकेशन को आप देखिए ध्यान से, मैंने इसको हिंदी में टाइप किया, आप भी हिंदी में कर सकते हैं। इस तरह की एप्लीकेशन आप जो है बिल्कुल लिख के जो एसएससी को भेज सकते हैं। ये तो भरी हुई है, एक बच्चे को मैंने भर के बताया था। दूसरी बात ये देखो, एक मैंने खाली बनाई है, आप इसको हाथ से भी लिख सकते हैं और पेन से भी भर के या दोबारा से कंप्यूटर वाले से टाइप करवा के भी आप इसको प्रिपेयर करके आप यहाँ पे एसएससी एनआर को जो एक मेल आईडी दी गई है उस मेल के ऊपर आप फॉरवर्ड कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों बताना चाहूंगा, जब भी आप मेल भेजें दोस्तों यार इतना तो कर दीजिए। ये जो नीचे नाम है ना Study8home ऑफिशियल, ये आप मत भेजिए। इसका क्या काम है यार? आप जो एप्लीकेशन भेज रहे हैं, जब डॉक्यूमेंट स्कैन कर रहे हैं उस समय इसको हटा दीजिए ना। जब आप प्रिंट करवाते हैं तो उस समय हटवा दीजिए। कहने का मतलब है इसका नाम यहाँ पे आपको नहीं लिख के भेजना है। ये नाम जो आ रहा है इससे पीडीएफ में ऊपर वाले में दिखा देता हूं, देखो ये रहा Study8home ऑफिशियल। मैंने गलती से इसको यहाँ पे लिख दिया था क्योंकि ये फुटर में लिखा हुआ था, फुटर में लिखा हुआ था। तो अब आप लोग क्या करते हैं, प्रिंट करवा के इसको भी ऐसे ही रख देते हैं, है ना। तो यहां पर ये केवल आपको एक मैंने मॉडल पेश किया है कि आपको एप्लीकेशन लिखनी कैसे है। आप इस तरीके को यूज करके आप खुद एप्लीकेशन लिख के भिजवा सकते हैं। बाकी आपने भिजवाया है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। अब देखो करना क्या है। पहली बात तो ये इस प्रकार की एप्लीकेशन आपको लिखनी है। यहाँ पे साइन वगैरह, name, roll number, registration number, post code, post name, ये सारी चीजें आप सभी को पता है भरनी जरूरी है। और ये देखो आप यहाँ पे देख भी पा रहे हैं कि जो ऑब्जेक्शन रेज करेंगे उनको ये करना पड़ेगा। मेल आईडी कौन सी है, ये मेल आईडी आप देख पा रहे हैं R E R E P S P dash S S C N R at the rate S S C dot N I C dot in. दस दिनों के भीतर भीतर आपको ये भेजनी है। आप सभी को विदित होगा कि ये जो रिजल्ट है वो कब आया था, रिजल्ट कब आया था, एग्जैक्ट डेट आप सभी को पता है 24 अक्टूबर यहां पे दे रखी है। तो आप लगभग तीन नवंबर तक आप इसको भिजवा सकते हैं भाई, तीन या दो नवंबर तक, इकतीस का महीना है ना, तो ये भी आप ध्यान रखें। तो आज उनतीस अक्टूबर हो चुकी है, तो आप आजकल में ये फॉर्म भिजवा सकते हैं। छुट्टी वुट्टी का कोई इश्यू नहीं है इसमें, मेल करना है, कहीं जाना नहीं है। अब यहां पर बच्चों को दिक्कतें तो आएगी क्योंकि फॉर्म नहीं है, डॉक्यूमेंट्स भी आपके पास नहीं है, तो फिर तो दिक्कत ही है यार। अगर पॉसिबिलिटी है तो कंप्लीट डॉक्यूमेंट्स आप अपना जो है तैयार करके भिजवाइए। जो ऑब्जेक्शन आया है उसको एप्लीकेशन में मेंशन कीजिए, जो त्रुटि आपके अंदर बताई गई है उस त्रुटि को सुधार करवा के आप ये काम कीजिए। साथ ही दोस्तों इसके बाद भी आपका बिना काम से कोई रिजेक्ट हुआ तो भी आप एक स्पष्ट मेंशन कर सकते हैं कि सर श्रीमान जी मैंने दसवीं की मार्कशीट जो है फॉर्म के साथ में अटैच करी थी, लेकिन आप द्वारा जो है मार्कशीट जो है वहां पर प्राप्त नहीं हुई है, ऐसा लिखा गया है। तो बिल्कुल आप लोग ऐसी ऑब्जेक्शन भी रेज कर सकते हैं कि भाई आपने कुछ भेजा था और वो मिला नहीं है, है ना। तो आप अपना ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, पैसा नहीं लग रहा है। इस प्रकार की एप्लीकेशन जो मैंने आपको बताई है, ऐसी एप्लीकेशन तैयार करके भर के आप लोग जो है एसएससी एनआर को अपनी जो है क्लेम आप कर सकते हैं। सॉरी क्लेम तो क्या कहूं मैं, ये एक प्रकार की ग्रीवेंस हम कह सकते हैं या रिप्रेजेंटेशन आप कह सकते हैं कि आप लोग अपनी जो दावेदारी है वो पेश करते हैं कि नहीं मेरा फॉर्म सही था, आपने चेक करते इसमें कोई भूल करी है और आपने फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया है, बिल्कुल मेरा फॉर्म दोबारा से चेक किया जाए। और इसके लिए आपको मेल पर डॉक्यूमेंट भी भेजने हैं। साथ ही दोस्तों कंप्लीट एकदम तैयार करके भेजने हैं। जो भी साथी सीरियस ज्यादा है और अगर आपको दिक्कत आ रही है कि क्या करूं क्या न करूं, तो फिर आप मेल करने से पहले आपके जो डॉक्यूमेंट्स होंगे वो मुझे व्हाट्सएप पे कर देना, मैं आपको चेक करके भी बता दूंगा कि बिल्कुल आप लोग इसमें योग्य हैं नहीं है, आपको भेजना है नहीं भेजना है, भेज रहे हैं तो सारे डॉक्यूमेंट आपने लगाए नहीं लगाए, जो भी डॉक्यूमेंट होंगे सबको सेल्फ अटेस्टेड करना है, सभी की फोटोकॉपीज आपको भेजनी है, एक्सपीरियंस, ड्राइविंग लाइसेंस, दसवीं की मार्कशीट और S C S T OBC की या उसका जो भी सर्टिफिकेट होगा, ये सारी चीजें आपको अंदर डालनी है। एप्लीकेशन फॉर्म भी डाल देना और ये जो एप्लीकेशन है ये भी डाल देना और इस कंटेंट को कॉपी करके ये इस टाइप से लिख के मेल के ऊपर भी आप लिख भी सकते हैं, इसमें भी कोई दोहरा नहीं है। जैसे बच्चों ने इसको ऐसे कॉपी कर लिया, ये मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तो काम नहीं करेगा, टेलीग्राम पे और व्हाट्सएप ग्रुप पे ये कंटेंट आपको लिख के भेज दूंगा, तो आप उसको कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। मेल करते समय आप उसमें थोड़ा सा आप लोगों को सहायता हो जाएगी, तो मैं वहां पर भी इसको भिजवा रहा हूं। तो ये जो पीडीएफ है, एक तो व्हाट्सएप पे और टेलीग्राम पे दोनों पे मैंने डाल दिया है और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दे रहा हूं, तो इस पीडीएफ को डाउनलोड भी आप कर पाएंगे। तो ये छोटी सी जानकारी थी एमईएस भर्ती के बारे में। इसके अलावा बताना चाहूंगा, अगर आप इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपको ड्राइविंग सीखनी है, तो हालांकि मैं बताना चाहूंगा ड्राइविंग के लिए इतना कोई लंबा समय की आवश्यकता नहीं है। हाल फिलहाल में आपका ड्राइविंग टेस्ट होने भी वाला नहीं है, फिर भी जो बच्चे गाड़ी चलाना नहीं जानते हैं वो आप ड्राइविंग सीख सकते हैं। ड्राइविंग सीखने के लिए बहुत ही बेहतरीन प्लान हमारे पास में है और कम से कम फीस में ज्यादा से ज्यादा आपको यहाँ पे टाइम देकर आप लोगों को सिखाएंगे। जो भी कैंडिडेट नया है, बिल्कुल फ्रेश है, कम बजट में ज्यादा सीखना है, बिल्कुल आप मुझसे संपर्क कीजिएगा, आप लोगों को बेस्ट प्लान बताऊंगा और आपको तैयारी के लिए जो है रामबाण ट्रिक आपको बता दूंगा कि आप एक कम बजट में ज्यादा सीख पाएंगे, है ना। तो जो बच्चे सीख चुके हैं दिल्ली पुलिस कांस्टेबल ड्राइवर के समय और एग्जाम्स के समय, उनको ज्यादा लंबी ट्रेनिंग की आवश्यकता नहीं है। आप थोड़ी बहुत ट्रेनिंग से आप काम चला लेंगे, तो ज्यादा यहां पर पैसे कंज्यूम करने की आवश्यकता नहीं है। फिर भी आप अपनी विवेक के अनुसार काम करें, आपको लगता है कि तैयारी करनी है तो कीजिए, नहीं करनी है तो मत कीजिए। इस तरीके के जो जवाब होगा वो आप अपने विवेक से खुद से आप पूछें कि मुझे ट्रेनिंग लेनी है नहीं लेनी है। जो बच्चे पहले से ट्रेनिंग ले चुके हैं वो पांच सात दिन के अंदर अंदर परफेक्ट रिकवर कर लेंगे और परफेक्ट जो गाड़ी है वो यहाँ पे जो चलाना सीख जाएंगे। ऑप्टिकल भी उन्होंने सीख रखे हैं, फिर से सीख जाएंगे। छोटी बड़ी गाड़ी कोई सी भी गाड़ी आप चला लेंगे, मुझे उम्मीद है, क्योंकि कभी भी जब गाड़ी सीखते हैं ना तो गाड़ी से ज्यादा ये होता है कि आपके अंदर टैलेंट कितना है ऑप्टिकल पे गाड़ी चलाने का। आप ऑप्टिकल पे गाड़ी चलाते समय क्या चीजें देखते हैं, उन चीजों को फॉलो करते हैं नहीं करते हैं। बाकी आपकी स्टीयरिंग में कौन सा स्टीयरिंग है, कौन सी गाड़ी है, कितनी लंबाई, कुछ भी यहाँ पे ज्यादा डिपेंड नहीं करता, क्योंकि गाड़ी बड़ी होगी तो यहाँ पर ऑप्टिकल बड़ा होगा, सीधी सी बात यह है। आप ट्रिक का इस्तेमाल करेंगे, जो ट्रिक आप यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं लगाते समय सीखते समय, तो आप आराम से ऑप्टिकल पे गाड़ी लगा के निकल जाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और आप उन ट्रिक्स को भूल जाएंगे, समय पर काम नहीं करेंगे तो फिर दिक्कतें आएगी, फाउल हो जाएगा, नंबर कट जाएंगे, डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। लॉन्ग ड्राइव की, ऑप्टिकल की सारी तैयारी करते रहें। और जो बच्चे रिजेक्शन लिस्ट में है, कम से कम मैं आपको कहूंगा कि आप बिल्कुल इसमें जो है ये काम कर सकते हैं कि आप ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं, या मैं कहूं कि आप रिप्रेजेंटेशन भेजवा सकते हैं एसएससी एनआर को। तो ये थी एसएससी एनआर की भर्ती, पोस्ट कोड तीन सौ छब्बीस तेईस।
के बारे में SSC MES 1070 post driver की है, जिनका जो है डॉक्यूमेंट्स की स्क्रूटनी लिस्ट जो है 24 अक्टूबर को जारी हुई है, जिसमें एक रिजेक्शन लिस्ट है और एक एक्सेप्टेंस लिस्ट है। तो जो रिजेक्शन लिस्ट है वो कैंडिडेट काफी सीरियस हो रखे हैं, उनको फॉर्म कैसे भरना है, कैसे उनको जो रिप्रेजेंटेशन फॉर्म भर के भेजना, तो उसके बारे में मैंने आज आप लोगों को बताया है। ये जो पीडीएफ टेलीग्राम और व्हाट्सएप दोनों पे मिल जाएगी। अधिक जानकारी के लिए नंबर आपको दिखाई दे रहे हैं, मुझे व्हाट्सएप कीजिएगा। कॉल कम से कम करना है। व्हाट्सएप पे आप अपना सवाल एक नहीं दस भेज सकते हैं, मैं आप लोगों को रिप्लाई दूंगा, लेकिन कॉल में कभी कभार ही उठा पाता हूं क्योंकि बहुत ज्यादा ट्रैफिक कॉल का रहता है, तो कॉल उठाना मना है, ऐसा हम रखते हैं। जब टाइम होता है तभी उठाते हैं। इसलिए आपका कोई भी सवाल हो मुझे व्हाट्सएप पे जरूर करना, बिना किसी शुल्क के फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सलाह देंगे, आपको जानकारी देंगे आपकी अपनी भर्ती के बारे में, सिलेक्शन का तुक्का इक्का जो होता है वो आपको बताएंगे। तो बिल्कुल अभी के लिए इतना ही। Thank you so much, Vande Mataram.